अपने बेबाक बयानों को लेकर हमेशा सुर्खियों में बने रहने वाले Swami Prasad Maurya जी हमारे साथ हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं। क्या मामला हो गया, आपने राष्ट्रीय महासचिव के पद से इस्तीफा दे दिया है? पहला सवाल, आप ये चाहते हैं कि आपका इस्तीफा स्वीकार हो या फिर SamajwadiParty के अध्यक्ष के ऊपर कोई दबाव बने?
देखिए, मैं ब्लैकमेलिंग की पॉलिटिक्स नहीं करता हूं, इसलिए राष्ट्रीय अध्यक्ष पर दबाव डालने के लिए मेरा कोई पत्र नहीं गया है। राष्ट्रीय महासचिव पद के साथ जो भेदभाव होता है उस पर मुझे ऐतराज है। पार्टी का जनाधार बढ़ाने के लिए लगातार सपा में शामिल होने के दिन से लेकर आज तक मैं काम कर रहा हूं। यहां तक कि अपनी जान हथेली पर रखकर, सुरक्षा की बिना चिंता किए हुए, रात दिन एक कर मैं आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों, गरीबों, मजलूमों, मजदूरों को जोड़ने का अभियान चलाया हुआ हूं। कई बार मुझ पर जानलेवा हमला भी हुआ, दर्जनों एफ आई आर भी सरकार की साजिश पर कराई गई, फिर भी मैंने उफ नहीं किया। लगातार अभियान जारी है। हैरानी तब होती है जब एक राष्ट्रीय महासचिव दूसरे राष्ट्रीय महासचिव के बयान को निजी बयान बता देता है। एक ही पार्टी के दो राष्ट्रीय महासचिव, एक राष्ट्रीय महासचिव का बयान पार्टी का हो जाता है और दूसरे राष्ट्रीय महासचिव का बयान निजी हो जाता है। एक बार नहीं, बार बार इस प्रकार का बकवास करने वाले लोग, लोगों पर मुझे तरस आता है कि पार्टी के इतने बड़े नेता, इतने बड़े ओहदेदार, ये पार्टी की हितैषी हैं या पार्टी के दुश्मन हैं, जो पार्टी की जनाधार बढ़ाने के अभियान की हवा निकालने की लगातार कोशिश करते रहते हैं। यही चीज पत्र में उल्लिखित करके मैंने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को भेजा है कि अगर ये राष्ट्रीय महासचिव का पद भेदभावपूर्ण है तो स्वाभाविक रूप से इस भेदभाव पूर्ण राष्ट्रीय महासचिव के पद पर मुझे नहीं रहना चाहिए, मेरा इस्तीफा स्वीकार किया जाए। मैं भेदभाव के खिलाफ लड़ाई लड़ता हूं। मैं जात पात, छुआछूत, ऊंच नीच, भेदभाव, असमानता, विषमता के खिलाफ लड़ाई लड़ता हूं और मेरे राष्ट्रीय महासचिव पद के साथ अगर भेदभाव होता है तो स्वाभाविक रूप से मुझे बोलना चाहिए और वही मैंने किया है।
जैसा कि स्वामी मौर्य जी आपके पत्र में इंगित भी है कि आप पर इतनी एफआईआर हुई, किसी ने इनाम भी रखा, कोई कहता है जीप काटने का, कोई कहता है गर्दन काटने का, कोई करता है हाथ काटने का, ऐसे हालात से आप जूझ रहे हैं तो कभी पार्टी की तरफ से, AkhileshYadav की तरफ से कोई संबल आपको दिया गया है नहीं?
देखिए, हमें इस बात का कोई मलाल नहीं है, क्योंकि लड़ाई हम वैचारिक लड़ रहे हैं। आज पूरे देश और प्रदेश में बड़े पैमाने पर कार्यकर्ता भी इस लड़ाई में हमारा साथ दे रहा है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी कभी भी हमारी किसी बात से अपनी असहमति नहीं जाहिर की है। उनकी सहमति हमेशा मेरे साथ रही है। इसे राष्ट्रीय अध्यक्ष से मेरे, मुझे कोई गिला शिकवा शिकायत नहीं है। लेकिन तथाकथित स्वयंभू बड़े नेता जो पार्टी का ऑल इन ऑल अपने को समझते हैं, उनके बयानों पर मुझे चिंता जरूर होती है जब वो कहते हैं कि मौर्य जी का निजी बयान है। और इसी बात का जिक्र मैंने पत्र में भी किया है कि अगर राष्ट्रीय महासचिव का पद भेदभावपूर्ण है, एक का बयान पार्टी का, एक का बयान निजी, तो ऐसे पद पर रहना, रहने का कोई औचित्य नहीं है, इस्तीफा स्वीकार किया जाए।
अगर आपका इस्तीफा स्वीकार कर लिया जाता है तो आपकी रणनीति क्या होगी? तब भी आप SamajwadiParty को मजबूत करने के लिए जिस तरह से लगे हुए हैं, क्या लगे रहेंगे? क्योंकि चुनाव 2024 का करीब है।
अब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के निर्णय के बाद ही आगे मैं सोचूंगा, अभी आगे लिए मैंने कुछ सोचा नहीं।
आपकी, आपके लेटर में बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का जिक्र दिखता है जो आपने लिखा है, तो क्या आपका फिर घर वापसी भी संभव है?
देखिए, कुल मिलाकर के हमने अपने महापुरुषों के विचारों का हवाला दिया है। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के आधार पर इस देश के गरीबों, दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों, मजलूमों को सम्मान स्वाभिमान के माध्यम से लैस किया, संविधान के माध्यम से धन धरती शिक्षा सम्मान से जोड़ा। यही कारण है कि समाज का अंतिम व्यक्ति भी आज IAS, IPS, doctor, engineer, professor बनने की लाइन में खड़ा दिखाई पड़ता है। तो उनके बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का मैंने हवाला दिया। यही नहीं, कभी शहीद जगदेव बाबू और रामस्वरूप वर्मा जी ने नारा दिया था कि सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है। मैंने इनके विचारों का हवाला दिया। कभी डॉक्टर राम मनोहर ने कहा था कि सोशलिस्टों ने बांधी घाट, पिछड़ा पावे सौ में साठ। मैंने उनके विचारों का हवाला दिया।
पचासी बनाम पंद्रह का नारा मानव कांशीराम ने दिया था, मैंने उसका हवाला दिया। मैंने इन्हीं महापुरुषों के बताए रास्ते पर चलते हुए पार्टी में सम्मिलित होने के दिन ही कहा था कि पचासी तो हमारा है, पंद्रह में भी बंटवारा है। और स्वाभाविक रूप से उसी सामाजिक परिवर्तन के महापुरुषों के विचारों पर चलते हुए मैं आज आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों, गरीबों, मजलूमों को SamajwadiParty से जोड़ने के अभियान में लगा हूँ और इस अभियान की हवा निकालते हैं पार्टी के स्वनाम धन्य बड़े नेता, तो स्वाभाविक रूप से मुझे दुख होता है, जिसको व्यक्त मैंने अपने इस्तीफे के पत्र में किया है।
एक सवाल है स्वामी जी, 2024 की एक बड़ी लड़ाई है एनडीए के खिलाफ, भाजपा के खिलाफ। पहले ओपी राजभर, फिर जयंत चौधरी, अब आपका ये तीखा हमला कहाँ पाते हैं उत्तर प्रदेश में SamajwadiParty और कांग्रेस को? इंडिया गठबंधन किस तरह भारतीय जनता पार्टी से?
हमारा पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है, इसलिए इन लोगों के इस्तीफे, इन लोगों का मामला दल बदल का था। मेरा, मेरा मामला पार्टी से महासचिव के पद से इस्तीफे का है।
मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, कहाँ पा रहे हैं इंडिया गठबंधन को? वो भी अभी फाइनल नहीं है, SamajwadiParty और कांग्रेस में भी
इंडिया गठबंधन है, रहेगा, मजबूत होके खड़ा होगा।
किस तरह लड़ाई लड़ेंगे भारतीय जनता पार्टी को? आप कहाँ नजर आ रहे हैं?
भारतीय जनता पार्टी, आज भारतीय जनता पार्टी में आज पूरा देश देख रहा है, करोड़ों नौजवान बेरोजगार हो गए, महंगाई की मार से जनता की कमर टूट गई, किसान ठगे जा रहे हैं। आज बॉर्डर पर किसानों पर कल जिस तरीके से ड्रोन के माध्यम से आंसू गैस छोड़े गए, रबर की गोलियां दागी गईं, सैकड़ों किसान हताहत हुए, उनके रास्तों में कीलें बिछाई गईं, तो स्वाभाविक रूप से आज देश का किसान परेशान, आम जनता परेशान, नौजवान परेशान। वहीं पर आज लोकतंत्र कमजोर किया जा रहा है, व्यापारियों का बड़े पैमाने पर दोहन धन शोषण हो रहा है, आज भारतीय संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ों के आरक्षण का गला घोटा जा रहा है। साथ ही साथ आज देश की राष्ट्रीय संपत्तियां सरकारी विभाग अपने चहेते उद्योगपतियों के हाथों औने पौने दामों में बेचे जा रहे हैं, तो स्वाभाविक रूप से इसका जवाब इंडिया गठबंधन देगा।
मौर्य जी, जिस आप पचासी पंद्रह की बात करते हैं, उसी पार्टी से आते हैं ओम प्रकाश राजभर, निषाद पार्टी, जयंत चौधरी, ये सब तो भाजपा के साथ हैं। वही मैं पूछना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश में किस तरह से SamajwadiParty किस पायदान पर है भाजपा से लड़ाई में, जिस तरह से SamajwadiParty में इस तरह के अंतरकला खुलकर सड़क पर चल रही है?
बहरहाल इंडिया गठबंधन में आज भी SamajwadiParty है, भाजपा का जवाब इंडिया गठबंधन देगी, इंडिया अलायंस देगी। भाजपा के सारे पापों के घड़े को फोड़ने का काम इंडिया अलायंस करेगी। इसलिए आप निश्चिंत रहें। इन सब के बावजूद भी इंडिया अलायंस मजबूती के साथ भाजपा को मुंह तोड़ जवाब हर मोर्चे पर देने का काम करेगी।
जैसा कि आपने सुना, ये थे Swami Prasad Maurya जी, जिनका साफ कहना है कि उनके पार्टी में मतभेद चल रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़ाई है उसको लेकर के इंडिया गठबंधन मजबूती से खड़ा है। कैमरा पर्सन राहुल पाठक के साथ मैं अनिल पाठक, India Voice, Lucknow.
राज्यसभा चुनाव को लेकर पहले से टेंशन में चल रहे AkhileshYadav को मंगलवार को बड़ी टेंशन हो गई। पहले तो सपा महासचिव Swami Prasad Maurya ने अपने पद से इस्तीफा दिया और उसके बाद में अपना दल कमेरावाद, कमेरावादी के नेता और सपा विधायक Pallavi Patel का नाराजगी भरा बयान AkhileshYadav के लिए सिरदर्द बन गया। Pallavi Patel की नाराजगी क्या है, हाँ, ये हम उन्हीं से जानते हैं। जी, क्या मामला है राज्यसभा चुनाव से पहले आपने क्यों ऐसा बयान दिया?
देखिए, मैं Pallavi Patel हूँ और ईमान की राजनीति करती हूँ और प्रतिबद्ध हूँ इस बात को लेकर के कि पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का अगर हम वोट ले रहे हैं तो उनकी हिस्सेदारी ईमानदारी से उनको मिले। पीडीए जो मैं समझती हूँ पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक है, लेकिन मदान लोग उसको बच्चन और रंजन दिखा करके पीडीए बताने का काम कर रहे हैं। तो जब उनका वोट हम ले रहे हैं तो उनकी हिस्सेदारी कहाँ है, कहाँ है इस लिस्ट में पीडीए? सिर्फ विरोध इस बात का है और पीडीए के खिलाफ जो ये धोखा हो रहा है इसमें मैं साथ नहीं हूँ।
कौन है ये मदान लोग?
ये मदान लोग वही हैं जो पीडीए के नारे को चकनाचूर करने का काम कर रहे हैं।
तो क्यों पीडीए का नारा तो AkhileshYadav ने दिया, AkhileshYadav भी पीडीए में ही आते हैं, तो आखिर उनसे ये फैसला कौन बदलवा रहा है? क्योंकि वो हर बयान में कहते हैं पीडीए की रणनीति और पीडीए को लेकर ही हम आगे बढ़ेंगे, पीडीए के तहत ही चुनाव लड़ेंगे, फिर आखिर क्यों ऐसा वो फैसला कर रहे हैं? क्या
देखिए, फैसला किसके दबाव में है, किसका है, इस पे मैं टिप्पणी नहीं करूंगी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूंगी कि अगर पीडीए हमारा एम है और हमारा नारा है तो फिर हमारी कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए। इस लिस्ट में पीडीए अगर होता तो मेरा विरोध नहीं था।
पीडीए का डी तो है,
तो क्या पीडीए में सिर्फ एक प्रतिशत होना चाहिए था? हंड्रेड परसेंट अगर पीडीए है तो सौ प्रतिशत लिस्ट में पीडीए चाहिए।
तो आप, आपकी बात नहीं हुई AkhileshYadav, आप जो बयान आपने कल शाम को दिया, ये बयान आपने AkhileshYadav जी से बात करने के बाद में दिया या आपकी बात नहीं हो पाई उसके बाद में आपने ये स्टैंड लिया?
देखिए, हमने प्रयास किया था, लेकिन उनकी व्यस्तता के कारण हमको वक्त नहीं मिल पाया उनसे बात करने का। और जब ये पूरी कंप्लीट लिस्ट हमारे सामने आई तो मुझे लगा कि ये जिनका वोट हम ले रहे हैं, जो हमारे लिए सड़कों पे पार्टी का झंडा बैनर लेकर के लड़ रहे हैं, उनके खिलाफ ये अन्याय है, उनके साथ धोखा है, तो मैं इसका विरोध करती हूँ।
कल आपने बयान दिया, उसके बाद में किसी खुद AkhileshYadav ने या फिर किसी भी बड़े नेता ने सपा के आपसे संपर्क किया इस मामले पर कि आप शांत हो जाइए, आपकी सुनी जाएगी?
नहीं, अभी तक नहीं, अभी तक नहीं।
अभी तक नहीं आया। अगर अभी फ़ोन आता है और आपको कोई बात की जाती है तो क्या, क्योंकि नामांकन तो हो चुके हैं, तो उसके बाद में आपका स्टैंड क्या होगा?
देखिए, नामांकन हो चुके हैं, लेकिन नामांकन से नाम वापस भी लिए जा सकते हैं और बात करने से अगर हमारी चीज़ें सही होती हैं तो बात करने से कहीं कोई गुरेज नहीं है मुझे।
क्या लगता है आपको Swami Prasad Maurya का इस्तीफा पहले आया, उसके बाद में आपका बयान आया, क्या दोनों घटनाओं से पहले आपकी और स्वामी जी की कोई बात हुई?
देखिए, मैं स्वामी जी के बारे में तो नहीं कह सकती कि उनकी पार्टी में बात हुई है या नहीं हुई है, लेकिन अपने बारे में ज़रूर कह सकती हूँ कि हमने प्रयास किया था, लेकिन व्यस्तता के कारण बात हो नहीं पाई।
जया बच्चन पहले से ही राज्यसभा रही हैं, जब एक सीट भेजना था SamajwadiParty को तब भी उन्होंने उन्हें प्रायोरिटी दी थी। उसके बाद में आप उनके साथ रही AkhileshYadav जी के, आपका कहना था, कई बार आपने कार्यक्रम किए कि हम इन्हीं के साथ लड़ेंगे, आप उन्हीं की सिंबल पे आप विधायक हैं। आपको तब जया बच्चन से दिक्कत नहीं थी, अब आपको कैसे दिक्कत हो गई?
देखिए, मुझे आज भी उनसे कोई दिक्कत नहीं है। उत्कृष्ट अभिनेत्री हैं, विदुषी महिला हैं, मुझे क्या दिक्कत होगी उनसे? लेकिन ये कोई फैमिली ड्रामा नहीं है, घर की लड़ाई नहीं है। ये जिनकी लड़ाई है उनकी ईमानदारी से उनकी भागीदारी सुनिश्चित होनी चाहिए। ये गरीबों की लड़ाई है, ये दलितों की लड़ाई है, ये पिछड़ों की लड़ाई है, मुसलमान समाज की लड़ाई है। आलोक रंजन जी एक सरकारी क्लर्क हैं और उनका जो इतिहास है पता कर लीजिएगा, जब अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे उस दौरान उन्होंने पिछड़ों का त्रिस्तरीय आरक्षण लागू नहीं होने दिया, तो सबसे ज़्यादा नुकसान तो पिछड़ों का उन्होंने कर दिया। और आज हम बात हो जाएँ कि जो लोग सड़कों पे लड़ रहे हैं और पीडीए का नारे की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो आज हम बात हो जाएँ ऐसे लोगों को आगे बढ़ाने के लिए जिन्होंने पिछड़ों का नुकसान किया है।
यानी आलोक रंजन को आप पिछड़ा विरोधी कह रही हैं,
मैं किसी को विरोधी नहीं कह रही, मैं सिर्फ उनका इतिहास दोहरा रही हूँ।
तो उनका फैसला तो विरोधी था, यानी विरोधी ही हुआ।
तो अगर उससे नुकसान हुआ है तो विरोध तो दर्ज कराएँगे ना।
लेकिन उस समय जब मुख्यमंत्री AkhileshYadav जी थे तो AkhileshYadav जी के इशारे पे ही तो वो काम कर रहे थे, तो AkhileshYadav के साथ तो आप कह रही हैं कोई पिछड़ों के नेता हैं, तो दोनों चीज़ें कैसे हो सकती हैं?
देखिए, पिछड़ों के नेता हैं, पीडीए उन्होंने नारा दिया है, इसी नारे के साथ हम उनके साथ आए हैं, 2022 से हम काम भी कर रहे हैं। लेकिन अगर कहीं पर किसी लेवल पे कोई गलती हो रही है तो उसको बताएँगे भी तो हम ही।
अगर AkhileshYadav जी आपसे बात नहीं करते या फिर आप, तो क्या आपका 2024 चुनाव से पहले क्या स्टैंड होगा? क्योंकि देखिए जैसे नीतीश कुमार ने साथ छोड़ दिया, उसके बाद में जयंत चौधरी अलग चले गए, क्या आप भी इंडिया से या पीडीए से अलग होकर एनडीए में जा सकते हैं?
देखिए, हमारा जो विरोध है वो नैतिकता और ईमानदारी के हिसाब से सिर्फ इस बात को लेकर के है कि हमारी पीडीए सार्थक हो। और रही बात आगे गठबंधन, तो वो निर्णय राजमाता कृष्णा पटेल जी लेंगी। मैं विपक्ष में थी, हूं और रहूँगी।
आपने किसी कैंडिडेट का नाम सजेस्ट किया था?
नहीं, हमने किसी कैंडिडेट का नाम नहीं सजेस्ट किया। हम सिर्फ नहीं, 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 हम सिर्फ पीडीए चाहते हैं बस।
राजमाता कृष्णा पटेल का।
अगर मान लीजिए Swami Prasad Maurya जी ने जिस तरीके से कल इस्तीफा देकर लेटर में जिस जिस तरीके की भाषा लिखी है, वो बसपा में भी रह चुके हैं, भाजपा में भी रह चुके हैं और बसपा का जनाधार लगभग धरा रसातल में जा रही है और जो उनके बयान हैं वो भाजपा के इस समय उसकी आइडियोलॉजी के मैच नहीं खाती है। अगर Swami Prasad Maurya कोई अलग धड़ा बनाते हैं या फिर कोई अलग विचार को लेकर चलते हैं तो क्या आप भी Swami Prasad Maurya के खेमे में खड़ी रहेंगी?
देखिए, वर्तमान परिस्थितियों में हमारा विरोध पीडीए साकार रूप से लागू नहीं हो रहा, इस बात को लेकर के है नैतिकता के आधार पर। और आगे क्या हो गया क्या नहीं होगा, इस पे सारा निर्णय राष्ट्रीय अध्यक्ष राजमाता कृष्णा पटेल जी लेंगी।
जैसा कि सुना आपने, Pallavi Patel जी का साफ कहना है कि दोहरा चरित्र या दोहरी बात नहीं चलेगी कि आप कहते हैं पीडीए रणनीति, लेकिन जब कैसे कुछ देना होता है तो आप मदांध लोगों को देते हैं, ऐसे लोगों को देते हैं जिन्होंने कभी ना पार्टी के लिए संघर्ष किया, ना समाज के लिए संघर्ष किया, ना आइडियोलॉजी के लिए संघर्ष किया। ऐसे में AkhileshYadav के लिए Pallavi Patel का बयान या फिर इनका स्टैंड समस्या बन सकता है। कैमरामैन रमाशंकर यादव के साथ मैं रमन मिश्रा, Indiavoice, Lucknow.